हेलो फ्रेंड्स, मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए माइक्रोसॉफ्ट excel में datavalidation custom का यूज करना। तो आज इसमें सीखने वाले हम लोग हैं Excel custom data validation का यूज करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले जो लोग चैनल पर हमारे नए जुड़े होंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन की घंटी दबाना मत भूलिएगा, इससे आने वाला नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम जो है excel की फाइल ओपन कर लेते हैं और इसमें हम लोग सीखने वाले हैं एक एक पॉइंट जो है आप लोगों को datavalidation custom का यूज करके सिखाने वाले हैं। तो यहाँ पर देखेंगे कि लिखा गया है datavalidation और एक्सेप्ट ओनली text entries. तो यहाँ पर जो एंट्री होगी वह किसकी होगी, text की होगी। तो text की अगर एंट्री करना है आप लोगों को है तो आप लोगों को datavalidation बहुत अच्छी तरीके से आना चाहिए। तो यहाँ पर डाटा में जाएंगे और datavalidation को आप लोगों को यहाँ क्या करना है, क्लिक कर देना है। और यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक छोटा सा पॉपअप आपके सामने ओपन हो जाएगा और यहाँ पर देखेंगे कि datavalidation और यहाँ पर दिया गया है क्या, अलाउ, और एनी वैल्यू में आपको यहाँ पर एक छोटी सी बटन दिख जाएगी और इसको क्या करना है, क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देखेंगे कि आप लोगों को custom लिखा हुआ मिल गया है। यहाँ पे क्या करना है, आप लोगों को क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप लोगों को फार्मूला लगाना है text के लिए, जो कि एंट्री हमारी text की होगी। तो यहाँ पर हम लोग जो है फार्मूला लगाएंगे इक्वल is text और यहाँ पर क्या करेंगे, कोष्टक ऑन कर लेंगे। और यहाँ पर कोष्टक ऑन करने के बाद आपको जो है वैल्यू देना है। तो वैल्यू आप लोग जो है यहाँ पर A1 को क्या करेंगे, सेलेक्ट करना है और यहाँ से इसके बाद कोष्टक को बंद कर देना है और आप लोगों को क्या करना है, ओके करना है। ओके करने के बाद आपकी जो एंट्री होगी यहाँ पर आप लोगों को ओनली text लिखा जाएगा। तो चलिए यहाँ पर ओके करते हैं और यहाँ पर क्या करते हैं, कोई text लिख करके दिखाते हैं। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप करते रहे Devraj, ओके। अब यहाँ पर अगर हमें ये number यूज करना होगा तो अगर number एंट्री करेंगे यहाँ से तो यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर लिखा गया है this value does not match data validation. तो यहाँ पर datavalidation के फॉर्म में जो है आपका number वैल्यू नहीं किया गया है, इसलिए यहाँ पर जो है वैलिड आपका number नहीं ले रहा है, ओनली जो है यहाँ पर क्या ले रहा है, text. तो हमारी जो है यहाँ पर text की एंट्री हो सकती है। अगर आप लोगों को number का यूज करना रहेगा तो आप लोग यहाँ पर क्या करेंगे, फिर से सेलेक्ट करेंगे। मैं एक काम करता हूँ, इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और इसको क्या करना है, सेलेक्ट करना है और यहाँ पर जाना है datavalidation में और यहाँ पर custom में यहाँ पर जो लिखा गया is text, तो यहाँ पर लिखना है कि आप लोगों को is number. तो एक काम करते हैं, यहाँ पर टाइप करते हैं is number.
ये आपका हो गया is number. इसके बाद सेम कंडीशन रहेगा और यहाँ पर क्या करना, ओके कर देना। अब यहाँ पर अगर आप लोग जैसे कि नाम अगर टाइप करेंगे तो नाम ये आपका नहीं लेगा। अगर यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए 1 2 3 4 5 अगर मैं एंट्री कर रहा हूँ तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर क्या करेगा, ले लेगा। अगर यहाँ पर अगर कोई नाम एंट्री कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए मैं टाइप कर दे रहा हूँ आशीष, और जैसे यहाँ पर क्या करेंगे, एंटर करेंगे तो यहाँ पर बोल रहा है this value does not match. तो ये आपका जो है यह datavalidation के एंट्री से custom से मैच नहीं खा रहा है, इसलिए यहाँ पर इसकी वैल्यू जो है text की नहीं लेगा। ओके, तो इतना क्लियर समझ में आ गया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर है नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पर लिखा गया है accept value if it is lesser than the previous cell. तो यहाँ पर अगर कोई जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर हम जो है टाइप कर दिए 100, अगर यहाँ पर मुझे 99 करना है या 69 करना है तो हम यहाँ पर एंट्री न कर सके। इससे अधिक जो 100 लिखा गया है इससे अधिक जो है हमारी एंट्री हो और ये कम एंट्री यहाँ पर न हो। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक छोटा सा फार्मूला लगाएंगे। तो यहाँ पर काम करते हैं, इसको पहले डिलीट कर लेते हैं और यहाँ पर क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे और datavalidation पे आप लोग क्लिक करना है और यहाँ पर क्या करना है, custom को चॉइस करना है। custom आप लोगों को आज जो है पूरी अच्छी तरीके से आप लोगों को जानकारी दूंगा। जो लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं वीडियो को लाइक कर दें। आप लोगों को यहाँ पर क्या टाइप करना है, यहाँ पर लिखा गया है A2, तो यहाँ पर इससे जो बड़ा होना चाहिए ये आपका वैल्यू A1 होना चाहिए। ओके, और यहाँ पर क्या करना, ओके कर देना। इसी तरीके से यहाँ पर भी कंडीशन लगा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, फिर से custom लगा देता हूँ और यहाँ पर एंट्री इससे बड़ा यह वाला एंट्री आपका होना चाहिए। क्लियर है, इसको ओके कर देंगे। अब जैसे कि यहाँ पर अगर मान लीजिए हम यहाँ पर 11 लिख दे रहे हैं और यहाँ पर हम लोग जो है 15 लिखेंगे तो एंट्री होगा। अगर इससे एंट्री जैसे कि 9 लिख दिया तो यहाँ पर बोलना चाहिए आप लोगों को this value does not match data validation. Okay, तो आपको कहने का मतलब यह है कि जो लिखा गया ऊपर उससे अधिक जो है गिनती आपका यहाँ पर होना चाहिए और कम एंट्री इसकी वैल्यू नहीं होना चाहिए। क्लियर इतना है। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट, और नेक्स्ट यहाँ पर datavalidation देखेंगे, accept only non duplicate data. Okay, तो यहाँ पर जो एंट्री होगी वो आपका सिंगल फॉर्म में एंट्री आपका होनी चाहिए और यहाँ पर डुप्लीकेट डाटा का एंट्री नहीं होना चाहिए। तो इसका जो है रिजल्ट हम लोग अभी चेक करते हैं। तो काम करेंगे, आप लोगों को यहाँ पर पूरा जो है रेंज आप लोगों को सेलेक्ट करना है और custom datavalidation पर क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप लोगों को custom पर क्लिक करना है और एक छोटा सा फार्मूला लगाना है। अगर आप लोगों को फार्मूला पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो यहाँ पर आप लोग फार्मूला लगाएंगे इक्वल काउंट if, कोष्टक ऑन कर देना है और कोष्टक ऑन देने के बाद यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, पूरा रेंज आप लोगों को सेलेक्ट करके F4 से फुल्ली फिक्स कर देना है। क्लियर है। इसके बाद कॉमा आपको कहां से रेंज देना है यहाँ पर, तो रेंज आप लोगों को A1 से क्या करना है, ऑन करना है। इसके बाद यहाँ पर कोष्टक बंद करना है, इक्वल 1, और यहाँ पर क्या करना है, ओके कर देना है। इतना आप लोगों को बस काम करना है यहाँ पर है। अब यहाँ पर अगर एंट्री कर रहे हैं जैसे कि 1 और 2 3, अगर यहाँ पर मैं 3 की एंट्री कर रहा हूं, जैसे यहाँ पर एंटर मारूंगा देखेंगे कि रिजल्ट आप लोगों के सामने क्या दे रहा है। तो यहाँ पर बोल रहा है this value does not match data validation. Okay, तो datavalidation में इसकी जो एंट्री है वह नहीं एक्सेप्ट कर रही है। तो इस तरीके से जो है आप लोग डुप्लीकेट एंट्री को भी हटा सकते हैं। क्लियर है? तो बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। यहां पर लिखा गया है accept entry only if it begins with F। तो यहां पर जो फॉर्म आपकी बनाए गए हैं यहाँ पर है उसमें ए नाम से एंट्री हो, और किसी भी नाम से यहां पर अगर एंट्री हो रही है तो वह क्या माना जाएगा, रॉन्ग माना जाएगा। तो इसके लिए भी आप लोग फार्मूला लगाएंगे क्या, यहाँ पर रेंज को क्या करना है, सेलेक्ट करना है, और आप लोगों को कहां जाना है, datavalidation पर। तो datavalidation पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ पर क्या है, custom. तो custom वाले पर क्लिक करके आप लोगों को एक छोटा फार्मूला लगाना है, इक्वल लेफ्ट। ओके, तो यहाँ पर आप लोगों को यूज करना है क्या, मैं यहाँ पर दिखा दे रहा हूं लेफ्ट। आप यहाँ पर क्या करना है, कोष्टक ऑन, और जो वैल्यू यहाँ पर दिया गया इसको क्या करना है, आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना है, और इसके बाद कोष्टक बंद करना है, और यहाँ पर इक्वल, और यहाँ पर डबल कामा से आप लोगों को टाइप क्या करना है, ए। तो मैं यहाँ पर डबल कामा फिर से क्लोज कर दे रहा हूं, और यहाँ पर क्या करूंगा, ओके कर दूंगा। आप यहाँ पर जैसे कि एंट्री कर रहे हैं, यहाँ पर आप लोग अगर टाइप कर रहे हैं जैसे कि मान लीजिए राम, तो यहाँ पर एंट्री आप लोगों को क्या बोला है, this value does not match data validation. तो यहाँ पर datavalidation इसके एंट्री फॉर्म में नहीं किया गया है। अगर यहाँ पर मैं टाइप कर दे रहा हूं आशीष, तो ये आपकी एंट्री हो जाएगी। क्लियर है? तो इस तरीके से आप जो किसी भी नाम का अगर एंट्री कराना चाहते हो है तो उस नाम के लिए आप लोग जो है एंट्री करा सकते हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट बढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा गया है accept entry only if it begins with A and content 5 character. इसमें जो एंट्री हो वह क्या होना चाहिए, ए नाम से होना चाहिए, और यहां पर आप लोगों को 5 करेक्टर भी होना चाहिए। क्लियर है? तो एक काम करते हैं, इसके लिए फार्मूला है, अगर आप लोगों का इसका फार्मूला पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर अप्लाई करिएगा। यहाँ पे क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं रेंज को, datavalidation में क्लिक करना आप लोगों को है, और यहां से क्या करना है, custom पर आप लोगों को क्या करना है, क्लिक कर देना है। और यहाँ पर एक फार्मूला लगाएंगे छोटा सा, इसके लिए भी आप लोग एक छोटा सा फार्मूला लगाएंगे, इक्वल काउंट if.
कोष्टक ऑन करना है और इस रेंज को आपको क्या करना है, पूरा सेलेक्ट करके इसको F4 से फुल्ली फिक्स कर देना है। इतना हो जाएगा। इसके बाद क्या करना है, कॉमा और यहां पर डबल इन्वर्टेड कॉमा में आप लोगों को टाइप क्या करना है, ए नाम से दिया गया तो मैं यहां पर टाइप करूंगा क्या, ए, और कितना कैरेक्टर दिया गया है, 5 कैरेक्टर। तो यहां पर आप लोग क्वेश्चन मार्क जो है लगा देंगे। तो यहां पर 1 2 3 4, तो यहां पर मैं इसलिए 4 लगाया हूं क्वेश्चन मार्क, क्योंकि 4 तो आपका यह करेक्टर और हो जाएगा और यह यहाँ पर एक करेक्टर और प्लस यह जो आप लोगों को क्वेश्चन मार्क लगाया गया 4, तो यह आप लोगों को टोटल मिला करके हो जाएगा क्या, 5, 1 2 3 4 5। ओके, तो इस तरीके से भी आप लोग जो है एंट्री करा सकते हैं। और यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, डबल इन्वर्टेड कॉमा से क्या करना है, बंद करना है, कोष्टक बंद करना है, इक्वल 1। इसके बाद क्या करना है, यहां से ओके कर देना है। ये आपका काम हो गया। अगर यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर मुझे टाइप करना है, मान लीजिए BABLI, तो एंट्री क्या होगा, नहीं होगा, क्योंकि ये भी देखेंगे कितना करेक्टर है, 5 करेक्टर है। क्यों? क्योंकि इसमें जो B नाम से दिया गया है वो एंट्री यहाँ पर लिया गया है, इसलिए करेक्टर नहीं ले रहा है। ओके, तो यहाँ पर हम जो है टाइप करते रहे हैं, यहाँ पर नाम टाइप कर दिया अल्फा, तो ये आप लोगों को 5 करेक्टर है इसलिए ले रहा है। जैसे कि यहाँ पर दे दिया मैं ABCD, तो ये क्या करेगा, एक्सेप्ट कर लेगा। क्लियर है। अगर यहाँ पर अगर वही एंट्री आप किसी और नाम से करेंगे तो ये आपका एंट्री नहीं मानी जाएगी। क्लियर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट में। यहाँ पर देखेंगे लिखा गया है accept data entry only if is a Monday. Okay, तो यहाँ पर जो एंट्री होगी वह किस नाम से होगी, मंडे के डेट में एक्सेप्ट होनी चाहिए, और बाकी किसी भी डेट में एंट्री हो तो वह एंट्री नहीं एक्सेप्ट होनी चाहिए। तो इसके लिए भी आप लोगों को फार्मूला लगाना पड़ेगा। सबसे पहले रेंज को क्या करना है, सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद datavalidation, और यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, custom. और जो लोग वीडियो को लाइक नहीं किए वीडियो को लाइक कर दे। यहाँ पर फार्मूला लगाएंगे हम लोग क्या, इक्वल Weekday, क्या लगाएंगे, Weekday. इसके बाद हम लोग क्या करना है, कोष्टक ऑन करना है और इस रेंज को क्या करना है, सेलेक्ट करके बंद कर लेना है। और यहाँ पर इक्वल टू, यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर क्या लिखा गया है, 2। और क्यों लिखा गया है, यहाँ पर देखेंगे कि जैसे कि आपका शुरू होता क्या, 0 1 2, तो 0 आपका जो हो जाएगा सैटरडे, और ये आपका संडे, ये आपका मंडे। क्लियर है, इतना है। और इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर ओके क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर ओके क्लिक कर देंगे और कोई भी एंट्री एक्सेप्ट करना है, जैसे कि यहाँ पर मैं टाइप कर रहा हूं 26/11/2024। क्लियर है। तो अब यहाँ पर एंट्री क्या करेगा, यह बोल रहा है this value does not match data validation. इस जो datavalidation आप यूज कर रहे हैं जो एंट्री आप यूज कर रहे हैं वह मंडे के डेट में नहीं है। अगर मंडे के डेट में अगर यूज करना है, जैसे कि मान लीजिए 25/11/24, तो यह एक्सेप्ट कर जाएगा, क्योंकि 25/11/24 को क्या था, मंडे था। क्लियर इतना है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट validation पर और यहां पर देखेंगे एक्सेप्ट ये वैल्यू। यहां पर देखेंगे ध्यान से कि value if does not over that, तो यहां पर कहने का अर्थ हो गया कि अगर यहां पर 600 एंट्री लिखे हैं तो 600 से अधिक आप लोगों का यहां पर एंट्री नहीं होनी चाहिए। अगर 600 से कम एंट्री है तो आपका एक्सेप्ट हो, अन्यथा क्या हो, नहीं हो। तो इसके लिए भी आप लोगों को एक छोटा सा फार्मूला लगाना पड़ेगा। आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले रेंज को सेलेक्ट कर लेना है और datavalidation पर आप लोगों को क्या करना है, क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे datavalidation पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों को क्या मिल जाएगा, यहाँ पर अलाउ का ऑप्शन, और यहाँ से क्या करना है, custom. और custom में आप लोगों को एक छोटा सा फार्मूला लगाना है, इक्वल सम कोष्टक ऑन। तो यहाँ पर जैसे ऑन करेंगे तो इस रेंज को आप लोगों को क्या करना है, सेलेक्ट कर लेना और इसको जो है फुल्ली फिक्स कर देना है, कोष्टक बंद करके लेस देन। इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर है इक्वल, और इस सेल की वैल्यू को क्या करना है, क्लिक करके फुल्ली फिक्स कर लीजिएगा और यहाँ पर क्या करना है, ओके क्लिक कर देना है। बस इतना आप लोगों को काम करना था। अब यहाँ पर देखेंगे कि 600 लिखा गया और यहाँ पर लिखा गया क्या, 562। तो अगर 600 से एंट्री ज्यादा होगी तो यहाँ पर नहीं लेना चाहिए। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर एंट्री करके देखते हैं। जैसे कि यहाँ पर 70 कर दे रहे हैं तो एंट्री आपका जो है 572 हो गया। अगर यहाँ पर मान लीजिए हम भी एंट्री कर रहे हैं, मान लीजिए 75, तो यहाँ पर देखेंगे 607 दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पर वैल्यू क्या आ गया है, this value does not match the data validation. Clear है। तो यहाँ पर जो है अधिक होने के कारण इसमें एंट्री नहीं ले सकता है। क्लियर है। तो बस आज के लिए इतना ही। इसमें से आप लोगों को कितना फार्मूला आ रहा था ये आप लोग जो है कमेंट करके जरूर बताइएगा। और जो लोग चैनल पर नए जुड़े होंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन की घंटी दबाना मत भूलिएगा, इससे आने वाला नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। Thank you.